श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। सावन का पवित्र महीना अब शुरू ही होने वाला है। ऐसे में आप सभी को इस वीडियो में जानकारी प्राप्त होगी कि इस वर्ष 2023 में जैसे कि मलमास लगने जा रहा है तो नया व्रत शुरू करें या नहीं, सावन माह कब से लगेगा और मलमास कितने दिन रहेगा और कुछ विशेष जानकारियाँ जो आपके बहुत काम की हैं इस वीडियो में आपको प्राप्त हो जाएगी। तो देर न करते हुए शुरू करते हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं, पूरे साल भर में यह सावन का महीना सबसे पवित्र माना जाता है। इस महीने जो है कई जन जो है प्याज, लहसुन, तामसिक चीज़ों का भी परित्याग करते हैं और कई तरह के नियम लिए जाते हैं महाकाल की भक्ति के लिए। कांवड़ यात्रा निकलती है और निरंतर प्रभु भक्ति में अपना हम समय व्यतीत करते हैं। इस महीने मंगला गौरी व्रत, सावन के सोमवार और विशेष रूप से शिवार्चन इत्यादि के लिए यह माह जाना जाता है। तो ऐसे में इस वर्ष 2023 में मलमास भी लगने जा रहा है। 19 सालों बाद ऐसा दिव्य संयोग हो रहा है जब सावन जो है दो माह का होगा। अपने आप में यह जो है 58 दिन का सावन का महीना होगा। तो आप सभी को बहुत अधिक समय मिलेगा महादेव की भक्ति के लिए। तो ऐसे में आप सभी भी तैयार हो जाइए। अगर आपके घर पर शिवलिंग विराजमान नहीं है, महादेव से जुड़ी हुई चीज़ें विराजमान नहीं है, जैसे कि रुद्राक्ष, बेलपत्री का वृक्ष, तो आप सभी जो है इन सभी चीज़ों को घर पर लेकर आ जाइए। महादेव आपके घर पर वास करेंगे और शिव पूजा आप सभी के लिए बहुत आसान होगी। तो छोटी छोटी सी चीज़ें अभी से कलेक्ट करना शुरू कर दीजिए और अब सावन के ज़्यादा दिन नहीं बचे हैं। तो ऐसे में आप सभी हरे रंग की चीज़ों का इन दिनों ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे तो कुछ हरे रंग के वस्त्र अपने लिए, हरी रंग की चूड़ी इत्यादि कुल मिलाकर हम हरे रंग में महादेव के रंग में रंग जाएँगे। तो ऐसे में आप सभी कुछ चीज़ें पहले ही लाकर तैयारी करना आरंभ कर लीजिए। अब जान लीजिए कब से लगने जा रहा है सावन का माह 2023 में। सावन महीने की शुरुआत 4 जुलाई 2023 से होगी और सावन का महीना खत्म होगा 31 अगस्त 2023 तक। ऐसे में इस बार जो है शिव भक्तों को शिव उपासना के लिए कुल 58 दिन मिलने जा रहे हैं। दरअसल ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि इस बार हो रहा है अधिक मास। अधिक मास के कारण हर एक चीज़ जो है बढ़ जाती है, ऐसी मान्यता है। तो ऐसे में अधिक मास कब से शुरू हो रहा है यह भी ध्यान रखने योग्य बात है। अधिक मास जो है इस वर्ष 18 जुलाई से 16 अगस्त तक रहेगा। ऐसे में सावन का पूरा महीना जो है विशेष रूप से अपने आप में अद्भुत हो रहा है। अब ऐसे में बहुत सारे भक्तजन हैं जो पूछ रहे हैं कि इस वर्ष 2023 में मंगला गौरी व्रत या सावन के सोमवार व्रत नए सिरे से शुरू करें या नहीं, जो अन्य जो है तीज इत्यादि के व्रत हो रहे हैं वह भी शुरू करें या नहीं। तो ऐसे में सावन सोमवार की बात आती है तो सावन का महीना तो 4 जुलाई से शुरू हो जा रहा है, परंतु 18 जुलाई से जो है अधिक मास लगने के कारण सावन के जो व्रत हैं वह पहले ही आप शुरुआत कर लेंगे। तो निरंतर आप सभी जो है सावन के व्रत कर सकते हैं, मंगला गौरी व्रत भी आप शुरुआत पहले ही कर लेंगे। परंतु अन्य जो व्रत हैं जो अधिक मास की तिथि से 18 जुलाई के बाद शुरू होंगे उन्हें आप नहीं कर सकते। अगर पहली बार जो है इस वर्ष नए व्रत सुहाग के शुरू कर रहे हैं तो 18 जुलाई के बाद आप सभी ना करें, इस बात का ध्यान रखें। ऐसा माना जाता है इस समय कोई नया व्रत शुरू करना विशेष रूप से किसी भी तरह से फल देने वाला नहीं माना जाता। तो 18 जुलाई से पहले पड़ने वाले सभी व्रत आप सभी शुरू कर सकते हैं। 18 जुलाई से के बाद जो है आप सभी नया व्रत शुरू नहीं करें। इस वर्ष जो है अधिक मास होने के कारण, मलमास होने के कारण शास्त्र विधान यही कहता है। परंतु कई लोग इन चीज़ों को नहीं मानते, सबकी अपनी अपनी सोचने समझने की क्षमता है। तो आप सभी सावन के व्रत करें, मंगला गौरी व्रत भी कर सकते हैं। जैसा मैंने कहा 18 जुलाई से पहले आप कोई नया व्रत शुरू कर लें, परंतु कोई नवविवाहिता महिला या कोई कन्या जो है नया व्रत 18 जुलाई के बाद अधिक मास शुरू होने के कारण न करे तो ज़्यादा शुभ रहेगा। तो यह बात आप सभी को पूर्ण रूप से मैंने बताने का प्रयास किया। अब आप सभी सावन का पहला सोमवार कब करेंगे, यह बात जो है बहुत महत्वपूर्ण है। सावन का जो पहला सोमवार है 10 जुलाई 2023 को किया जाएगा। सावन का दूसरा सोमवार 17 जुलाई 2023 को किया जाएगा। सावन का तीसरा सोमवार 24 जुलाई 2023 को किया जाएगा। सावन का चौथा सोमवार 31 जुलाई 2023 को आरंभ किया जाएगा। सावन का पांचवा सोमवार पड़ेगा 7 अगस्त 2023। सावन का छठा सोमवार 14 अगस्त 2023। सावन का सातवां सोमवार 21 अगस्त 2023। सावन का आठवां सोमवार 28 अगस्त 2023। तो इस तरह से कुल आठ सोमवार के व्रत करेंगे। बहुत सारे शुभ सहयोग हो रहे हैं। आप सभी जितना संभव हो महादेव की भक्ति में अपना समय निकालें, महादेव का जलाभिषेक, पंचामृत से अभिषेक इत्यादि करें और संपूर्ण जानकारी मैंने आपको देने का प्रयास किया। फिर भी आपके कोई प्रश्न रह गए हों तो आपका अपना चैनल है, तुरंत कमेंट्स के द्वारा पूछिए, सभी सवालों के जवाब आप प्राप्त करेंगे। कमेंट्स बॉक्स में हर हर महादेव लिखना ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। कोई नई जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो मुझे ज़रूर से बताएं। हर हर।